SC ST और OBC आरक्षण को लेकर आज samajwadiparty ने अपनी आपत्तियां दाखिल की हैं। हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष जी हैं, प्रदेश अध्यक्ष जी से बात करते हैं। सर, आज क्या आपत्तियां थीं आपकी samajwadiparty की तरफ से और किसको ये प्रस्ताव दिया गया है, किसको जो, अ, कहेंगी प्रार्थना पत्र है या निवेदन पत्र है, किसको दिया गया है?
देखिए, आज जो सरकार द्वारा आरक्षण की सूची जारी की गई है, नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद, नगर निगम की, उस सूची में भारी घपला हुआ है आरक्षण पर। चाहे वो अनुसूचित जाति का आरक्षण हो, चाहे जनजाति का आरक्षण हो, चाहे OBC का आरक्षण हो, बहुत ज़्यादा इसमें घपला हुआ है। जिले के जिले ऐसे हैं जहां पर न OBC को रिजर्वेशन मिला है, न अनुसूचित जाति को मिला है, न अनुसूचित जनजाति का मिला है। मेरे पास एग्जाम्पल है, 544 टाउन एरिया है उत्तर प्रदेश में। सरकार ने ये कहा था कि हम नगर पंचायत में, टाउन एरिया में हम जिले को इकाई मानेंगे और जिला इकाई को मानकर हम उनका अनुमन्य आरक्षण देंगे और आरक्षण में किसी तरीके की किसी पर कोई कटौती नहीं होगी। लेकिन जानबूझ करके पिछड़े वर्गों के और अनुसूचित जाति के आरक्षण पर घपलेबाजी की गई है। 544 पदों में जिला बलरामपुर, जिला कानपुर नगर, जिला ललितपुर में एक भी सीट अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए नहीं है। इस बात की आपत्ति आज हमने प्रमुख सचिव नगर विकास के यहाँ दी है। दूसरा, 544 नगर पंचायत हैं जिसमें अमेठी, अमरोहा, बलरामपुर, बिजनौर, चंदौली, गाजियाबाद, कन्नौज, कानपुर नगर, ललितपुर, महोबा, मिर्जापुर, रामपुर, श्रावस्ती, वाराणसी, एक भी सीट अनुसूचित जाति के लिए नहीं दी गई है नगर पंचायत में। इसी तरीके से पिछड़े वर्ग के लिए बलरामपुर, चित्रकूट, इटावा, हापुड़, कानपुर नगर, ललितपुर में पिछड़े वर्ग में एक भी सीट नगर पंचायत की आरक्षण की श्रेणी में नहीं दी गई है। इसमें भारी गोलमाल हुआ है। पिछड़े वर्ग को 27% आरक्षण मिलना चाहिए, एससी को 21% आरक्षण मिलना चाहिए, एसटी जनजाति को 2% मिलना चाहिए। लेकिन उत्तर प्रदेश में नगर पालिका परिषद में जनजाति को एक भी सीट नहीं दी गई है। 200 नगर पालिका, 199 नगर पालिका, एक भी जनजाति को नहीं दी गई है। इसी तरीके से जनपदवार जो टाउन एरिया है, नगर पंचायतें हैं, उनमें कहीं भी 27% पिछड़े वर्ग को आरक्षण नहीं दिया गया है। कहीं 10, कहीं 12, कहीं 15, कहीं 18, कहीं 20, कहीं 22, कहीं 24 भी इन्होंने आरक्षण दिया है। 27% आरक्षण का कोटा इन्होंने पूरा नहीं किया है। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश के नगर पंचायतों में 544 पदों में अनुसूचित जात को 21% आरक्षण मिलना चाहिए। 21% के सापेक्ष बरेली में कुल 6% अनुसूचित जाति को, कुशीनगर में 10%, जौनपुर में 11%, मैनपुरी में 11%, रायबरेली में 11%, सिद्धार्थनगर में 11%, लखीमपुर में 12%, महाराजगंज में 12%। इस तरीके 31 जिले ऐसे हैं जहां पर अनुसूचित जाति का अनुमन्य 21% का आरक्षण सरकार नहीं दे रही है।
और इसके अलावा नगर पालिका परिषद में एक सौ निन्यानवे पद हैं। एक सौ निन्यानवे पद में इन्होंने मंडल को इकाई माना, कहा कि मंडलवार मंडल को हम इकाई मान करके अनुमान्य 27 परसेंट पिछड़ों को और 21 परसेंट दलित को और 2 परसेंट ट्राइब को हम आरक्षण देंगे। लेकिन उस सूची को हमने पढ़ा है, उसकी जानकारी की है, उस सूची में अनुसूचित जनजाति को एक भी नहीं दिया। नगर पालिका परिषद में बस्ती मंडल, देवी पाटन मंडल में अनुसूचित जात के लिए भी एक सीट नहीं है। दो दो मंडल हैं जिन पर अनुसूचित जात के लिए एक भी सीट नहीं है। इसी तरीके से पिछड़े वर्गों को एक सौ निन्यानवे नगर पालिका के जो अध्यक्ष के पद हैं उसमें 27 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए। बीजेपी ने जानबूझ करके पिछड़े वर्गों के आरक्षण पर घोटाला किया है, कहीं 18 परसेंट दिया है, मंडलवार है ये। अलीगढ़ मंडल में 18 परसेंट, प्रयागराज में 20 परसेंट, झांसी में 20 परसेंट, मेरठ में 22 परसेंट, कहीं 23 परसेंट, कहीं भी 27 परसेंट नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष के पद पर बीजेपी ने पिछड़े वर्गों को आरक्षण नहीं दिया है। इस तरीके से बहुत बड़ा आरक्षण पर घोटाला हुआ है। पिछड़ों के साथ, दलित भाइयों के साथ, जनजातियों के साथ बहुत तरीके से अन्याय हो रहा है। इस बात को लेकर samajwadiparty ने आज प्रमुख सचिव नगर विकास को 6 तारीख आज थी, आज तक आपत्ति दाखिल करना था कि अगर कहीं कोई आपत्ति देना चाहे, कहीं कोई गलती हुई है, भूल हुई है, तो हम उसे सुधारेंगे। तो हमारा सरकार से यही करना है कि आपने 27 परसेंट आरक्षण पिछड़े वर्गों को नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद और नगर निगम में दीजिए। और इसी तरीके से अनुसूचित जाति जनजाति को भी नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद और नगर निगम में आप उनको अनुमन्य आरक्षण जो उनका निर्धारित है वो तो मिले कम से कम। लेकिन बीजेपी जानबूझ करके जो आरक्षित वर्ग हैं उन आरक्षित वर्गों का हक नहीं दे रही है।
लेकिन जो नगर विकास मंत्री हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि जो एसटी की बात आपने उठाई, शेड्यूल ट्राइब की, अनुसूचित जनजाति की, उसमें पिछली बार एक सीट थी, उसको दोगुना कर दिया गया, दो सीट कर दी गई।
उन्होंने कहा, मैंने भी सुना था, लेकिन मैंने नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष का एक सौ निन्यानवे की सूची पढ़ी है। नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष में एक भी शेड्यूल ट्राइब का नहीं है, एक भी नहीं है। तो यही नहीं लगता है कि सरकार क्या कह रही है, सूची में क्या है। सरकार के कथन में जो जवानी कथन है उनके सूची में भारी अंतर है। नगर निगम में इसी तरीके से पिछड़े वर्गों को 27 परसेंट आरक्षण होना चाहिए, 21 परसेंट एस टी को होना चाहिए। न एसटी को 21 परसेंट आरक्षण मिला, न OBC को 27 परसेंट नगर निगम में मिला। 17 नगर निगम के मेयर के पद है, उसमें 27 परसेंट आरक्षण नहीं मिला है पिछड़े वर्ग के साथ भाइयों को, और अनुसूचित जातियों के 21 परसेंट का आरक्षण नहीं मिला है। जानबूझ करके दलित और पिछड़े वर्गों के साथ भारतीय जनता पार्टी अन्याय कर रही है। इससे साबित होता है कि भारतीय जनता पार्टी दलित विरोधी, पिछड़ा वर्ग विरोधी, गरीब विरोधी है।
अभी आज आपने आपत्ति दाखिल की है, ये कहा जा रहा है कि तीन चार दिन में चुनाव की तिथियों की घोषणा भी हो जाएगी, तो ऐसे में samajwadiparty का रुख क्या रहेगा?
samajwadiparty सरकार से मांग करती है कि जो पिछड़े वर्गों को 27 परसेंट का आरक्षण अनुमन्य है, वो 27 परसेंट का आरक्षण कोटा का पूरा करे और अनुसूचित जाति का जो 21 परसेंट का कोटा है वो चाहे नगर पंचायत हो, नगर पालिका परिषद हो या नगर निगम हो, सभी जगह अनुसूचित जाति के लोगों को 21 परसेंट और शेड्यूल ट्राइब जो जनजाति है उनको 2 परसेंट का आरक्षण मिलना चाहिए, ये सरकार दे।
लेकिन सरकार ने काफ़ी काम किए हैं। अभी जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी उसमें बुनकर समाज के लिए बहुत सारी सुविधाएं दी हैं।
यही तो बड़ा दुर्भाग्य है इस प्रदेश का कि सरकार कहती कुछ है। किसानों से कहा था कि हम 300 यूनिट घरेलू नहीं, हम किसानों को मुफ्त सिंचाई देंगे। जिस तरीके से माननीय अखिलेश यादव जी ने या मुलायम सिंह जी ने अपने ज़माने में सरकारी नहरों का, सरकारी नलकूपों का पानी फ्री किया था, समाजवादी सरकार ने भी कहा था कि हमारी 2022 में सरकार आएगी, हम किसानों को जो प्राइवेट ट्यूबवेल हैं उनको मुफ्त बिजली देंगे, कोई पैसा नहीं लगेगा। भारतीय जनता पार्टी ने भी यही कहा था कि हम किसानों को मुफ्त बिजली देंगे। आज भी हम जानकारी रखते हैं, हम लोग गांव के रहने वाले हैं, कि किसानों से बढ़ी हुई दर पर, बढ़ी हुई दर पर विद्युत उनसे कर लिया जा रहा है, उनको बिजली का पैसा माफ़ नहीं किया जा रहा है और झूठ बोला जा रहा है कि हम किसानों को फ्री बिजली दे रहे हैं, कहीं बिजली नहीं फ्री दे रहे हैं। इसी तरीके से बुनकरों के साथ, बुनकरों के साथ कई बार बैठक किया, मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर अधिकारियों ने किया, मंत्रियों ने किया, बीजेपी के बड़े-बड़े मंत्रियों ने बुनकरों को आश्वासन दिया कि हम आपको कम दर में बिजली देंगे, जिस तरीके samajwadiparty के ज़माने में आपको सुविधाएं दी थी, हम उससे भी कहीं आपको कम सस्ती बिजली देंगे और आप अपने उद्योगों को बढ़ाइए। उत्तर प्रदेश बुनकरों का बहुत बड़ा प्रदेश है, इस पर जाने कितने लोग, करोड़ों लोग इस बुनकर समाज के हैं और हमारे उत्तर प्रदेश का ये एक बड़ा उद्योग है और इस उद्योग से बहुत लोगों का जीवन होता है, ये उत्तर प्रदेश की आर्थिक तरक्की होती है। लेकिन जानबूझ करके अभी 4 तारीख को जो कैबिनेट का प्रस्ताव आया, चाहे कैबिनेट में जो निर्णय लिया गया, वो विद्युत दरों में भारी वृद्धि की गई है, कई गुना, कई गुना कर दिया। इससे बुनकरों की कमर टूट गई है, बुनकर आ, जो उद्योग है वो पूरी तरीके से बर्बाद हो रहा है, वो सब भुखमरी के कगार पर है। सरकार का ये दोहरा कथन बुनकरों और किसानों के साथ, नौजवानों के साथ बहुत बड़ा धोखा है। भारतीय जनता पार्टी अब की बार उत्तर प्रदेश में आपका चाहे नगर निकाय का चुनाव हो, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो, आपको दिखाई पड़ेगा कि जनता के साथ जो अन्याय किया है, जो धोखा किया है, जनता भी इसका बदला चुनाव में लेगी।
बहुत शुक्रिया। हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष samajwadiparty के naresh uttam patel जी थे, जिन्होंने कहा कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो आरक्षण किया जा रहा है वो ठीक नहीं है और जो अनुमन्य आरक्षण है उसी के हिसाब से सीटें निर्धारित की जानी चाहिए। साथ ही उन्होंने बुनकर समाज को दी गई सुविधाओं को लेकर भी सरकार को कटघरे में खड़ा किया। उन्होंने कहा कि बुनकर समाज एक बड़ा समाज है, उसको अगर बिजली महंगी मिल रही है तो वो समाज खत्म होने की कगार पर है। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।